हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर स्वागत है आपका अपने प्यारे से YouTube channel Mohit Pandey classes पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इन दिनों हम लोग पढ़ रहे हैं त्रिकोणमिति Trigonometry, ठीक है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं चतुर्थांश से संबंधित क्वेश्चन की। पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने चतुर्थांश से संबंधित क्वेश्चन किए थे, उससे पहले हम लोगों ने चतुर्थांश को बहुत ही बढ़िया से पढ़ा था, उसके 48 सूत्रों को हमने कराया था आपको। जो बच्चे रटते हैं वो मैंने कहा था आप देखते ही बता दोगे, रटने वाली कोई बात नहीं है। 48 के 48 सूत्र बच्चों को रट गए होंगे, जो हमारे साथ पढ़ते आ रहे हैं उनको 48 सूत्र भैया याद होंगे, अभी हमारे साथ जो बैठे होंगे, ठीक है। तो आज हम लोग आगे की क्वेश्चन और बात करने वाले हैं चतुर्थांश से संबंधित। ये आज लास्ट वीडियो रहेगा, ठीक है। उसके बाद में त्रिकोणमिति में ही हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करने वाले हैं, ठीक है। आपकी जो सर्वसमिका वाले क्वेश्चन होते हैं उनकी बात करेंगे। एक एक टॉपिक उठाता हूं, उसका पहले बेसिक पढ़ाता हूं, उसके बाद में उससे संबंधित ढेर सारे बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आप लोग को कराता हूं। यही है हमारा पेशा भैया, का करी और कोनो काम धंधा है ये नहीं भैया, सब तो रिहा हम। हाँ चलो, तो हम ज़्यादा भैया बकवास करी नहीं है, अब आते हैं क्वेश्चन पे। आपके सामने अब क्वेश्चन आएगा। इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था क्या, इस फॉर्म में क्वेश्चन दिए रहते थे, जैसे साइन 90 डिग्री प्लस 30 डिग्री, इस फॉर्म वाले क्वेश्चन हम लोग पढ़ चुके हैं। अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भैया आपको त्रिकोणमिति के जितने भी वीडियो अभी तक अपलोड हुए हैं सबके लिंक मिल जाएंगे, आप जाइए जो मर्जी वो वीडियो देखिए। लेकिन चतुर्थांश वाला वीडियो, जो चतुर्थांश टॉपिक का दो वीडियो अपलोड हो चुका है, उसका अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आज का वीडियो आप लोग को समझ में बहुत ही कम आने वाला है भैया, ठीक है। ये बात मानो भैया, और हम कुछ कह नहीं सके। चलो, तो अब हम आज बात करेंगे फिर से चतुर्थांश वाले क्वेश्चन की। अब देखो, अगर आपके सामने क्वेश्चन है साइन आपका बोल दे 30 डिग्री, साइन 30 डिग्री, तो साइन 30 डिग्री का मान तो आप लोग को याद ही होगा, सब लोग जानते हैं वन अपॉइंट टू होता है। लेकिन चतुर्थांश की सहायता से हम लोग कैसे निकालें, आज हम ये सिखाएंगे आपको, ठीक है। अभी और बड़ा बड़ा लेंगे, टेंशन मत लो। अब देखो साइन 30 डिग्री, तो हम करेंगे क्या, साइन, साइन लिख दिया, अब ब्रैकेट ऐसे आप लोग बना लेंगे, ठीक है, एक ऐसे ब्रैकेट बना लेंगे। अब आप क्या करेंगे, देखेंगे मान हमें किसका निकालना है, 30 डिग्री का। तो आप क्या करेंगे, एक तो रखेंगे अपने माइंड में 90 डिग्री को, एक और 180 को, 270 को और 360 को, 90 को, 180 को, 270 को, 360 को, इसको अपनी खोपड़ी में रखेंगे इन चार मानों को, ठीक है। अब जो क्वेश्चन रहेगा देखना कि इसके आसपास कौन दिख रहा है आपको, जो आसपास दिखेगा उसी के साथ खेल खेलना रहेगा। तो 30 के आसपास कौन है, जो चार संख्या मैंने बताई है कौन कौन सी, एक 90, और आपकी हो गई 180, 270 और 360। इन चारों में देखो कि 30 किसके ज़्यादा नज़दीक दिख रहा है आपको। तो सर हमें 90 के आसपास दिख रहा है तो हम 90 में लिख लेंगे, ठीक है। ये बहुत ही सरल तरीका बता रहा हूं, आज तक आप लोगों ने ये तरीका देखा नहीं होगा। अब आप क्या करिए, देखिए 90 में आप किसी को ऐड करके 30 पा सकते हो या कुछ किसी को घटा करके। तो सर 90 में जब कुछ हम ऐड करेंगे तब तो वो बड़ा होता जाएगा और 30 तो छोटा है 90 से, तो इसका मतलब 90 में हमें कुछ घटाना रहेगा। तो 90 में कितना घटाएंगे 30 बचे? तो सर अगर 90 में हम 60 को घटा दें तो 30 बचेगा। तो 30 को हम क्या लिख सकते हैं? 30 को हम 90 माइनस साठ लिख सकते हैं। आप चाहे 90 लिखो, सॉरी 30 लिखो या 90 माइनस साठ लिखो, बात एक ही है। जब 90 में से 60 को माइनस करोगे तो 30 ही तो बचेगा। तो हमने साइन 30 डिग्री को लिख दिया साइन 90 डिग्री माइनस 60 डिग्री, कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। जब चार छह क्वेश्चन कर ले जाओगे फिर खुद ही प्रैक्टिस हो जाएगी, तो इतना सोचने विचारने की कोई जरूरत नहीं रहेगी, बस अभी साथ बने रहो हमारी। चलिए अब देखो, अब हम लोग चतुर्थांश की बात करते हैं। अब देखो 90 डिग्री माइनस थीटा वाला फॉर्म चल रहा है, मतलब 90 में से कुछ घट रहा है, और जब 90 में से कुछ घटता है तो हम पहले चतुर्थांश में रहते हैं। इसके पहले वाला वीडियो अगर आप लोगों ने देखा होगा तो ये क्वेश्चन आप लोगों ने अभी तक कर लिया होगा, हमें बताने की कोई ज़रूरत ही नहीं। लेकिन नहीं देखा तो मैं बता रहा हूँ। देखो 90 में से कुछ घट रहा है, 90 में से 60 घट रहा है, तो हम पहले चतुर्थांश पे रहेंगे। पहला चतुर्थांश हमारा 0 से 90 डिग्री तक का होता है और इसमें सबके सब पॉजिटिव होते हैं, जो आपके छह त्रिकोणमितीय फलन है sine cos tan cot sec cosec, पहले चतुर्थांश में सबके सब पॉजिटिव होते हैं। तो अब ये पता चल गया कि किस चतुर्थांश में है हम लोग, पहले चतुर्थांश में। और हम लोग एक बात और जानते हैं कि 90 डिग्री और 270 डिग्री पे त्रिकोणमितीय फलन बदलता है, साइन बदलता है कॉस में, टेन कॉट में, सेक कॉसेक में, और इसका उल्टा अगर कॉस है तो साइन में, कॉट टेन में, कॉसेक सेक में, ठीक है। तो साइन किसमें बदलेगा, कॉस में। क्यों? क्योंकि 90 डिग्री है, 90 और 270 दिखेगा तो आप क्या करना, जो बाहर रहेगा उसको बदल देना, और कौन किसमें बदलता है सामने लिखा हुआ है, ठीक है। अब उसके साथ में क्या लगेगा, 90 माइनस थीटा, यहाँ पे जो रहेगा वो इसके साथ लगेगा, तो ये आपका कॉस 60 डिग्री हो जाएगा, ठीक। और पहले चतुर्थांश में सबके सब पॉजिटिव होते हैं तो यहाँ प्लस माइनस का कोई खेल नहीं है, ठीक, प्लस ही रहेगा। अब कॉस 60 डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, तो सर कॉस 60 डिग्री की वैल्यू होती है कितनी, one upon two, one upon two. तो हम लोग रट के बैठे हुए हैं कि साइन 30 डिग्री की वैल्यू वन अपॉन टू होती है, और ये देखो चतुर्थांश की सहायता से आपकी वैल्यू आ भी गई वन अपॉन टू।
ठीक, इस तरीके से चतुर्थांश का खेल होता है भैया। अब देखो एक वैल्यू आप लोग और रट के बैठे हैं, मान लो आपके सामने है कॉट थर्टी डिग्री, तो कॉट थर्टी डिग्री की वैल्यू भी आप लोग जानते हैं कितनी होती है, कितनी होती है भैया? टेन थर्टी डिग्री कितनी होती है? टेन थर्टी डिग्री की कितनी होती है भैया जल्दी बताओ। टेन थर्टी डिग्री की होती है one upon under root three, तो उसका उल्टा कर दीजिए कॉट का हो जाएगा under root three upon one, मतलब अंडर रूट थ्री। तो इसका मान हम लोग रट के बैठे हैं कॉट थर्टी डिग्री का अंडर रूट थ्री, लेकिन चतुर्थांश की सहायता से कैसे निकालें आज हम सिखाएंगे आपको। देखो कॉट, अब तीस को क्या लिख सकते हो, तीस किसके आसपास है, नब्बे के आसपास है, मतलब हम नब्बे के साथ खेल खेलने वाले हैं। तो देखो अभी जो तीस है ये तो सामने ही लिखा है, यही खेल खेलेंगे फिर से, मतलब नब्बे में से जब हम साठ को घटाएंगे तो बचेगा तीस। तीस को हम क्या लिख सकते हैं, नब्बे माइनस साठ, ठीक है। अब देखो नब्बे पे बदलता है मान, कॉट किसमें बदलेगा, टेन में बदलेगा, ठीक। अब देखो किस चतुर्थांश में हो आप, नब्बे में से कुछ घट रहा है, नब्बे माइनस साठ मतलब पहले चतुर्थांश में है, और पहले चतुर्थांश में सबका सब प्लस का होता है, तो इसलिए इसमें माइनस की कोई आवश्यकता नहीं है। अब टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, अंडर रूट थ्री, ठीक है। तो कॉट थर्टी डिग्री वैल्यू हम रट के बैठे हैं कि अंडर रूट थ्री होती है, चतुर्थांश की सहायता से देखो कैसे आ गया वो अंडर रूट थ्री, ठीक है। अब हम बात करते हैं, अब हम ले रहे हैं क्वेश्चन सेक एक सौ पचास डिग्री। अब सेक एक सौ पचास डिग्री का मान हम कैसे निकाल सकते हैं, इसको हम दो तरीके से निकाल सकते हैं, ठीक है। देखो पहले आप देखो नब्बे और एक सौ अस्सी दोनों के आसपास हो तो देखो हम करेंगे क्या, सेक, सेक नब्बे में कितना हम ऐड करें कि एक सौ पचास हो जाए, तो सर नब्बे में जब हम लोग साठ को ऐड करेंगे तो एक सौ पचास होगा, ठीक है। तो आपका अब क्या हो गया, सेक एक सौ पचास को हम क्या लिख सकते हैं, सेक नब्बे प्लस साठ। क्यों? क्योंकि एक सौ पचास को आप क्या लिख सकते हो, एक सौ पचास को हम नब्बे प्लस साठ लिख सकते हैं। नब्बे और साठ को ऐड करोगे तो एक सौ पचास ही तो आएगा। तो अभी तक हम लोगों ने अपने तरफ से कुछ नहीं किया, बस हमने एक सौ पचास को इस तरीके से लिख दिया, नब्बे प्लस साठ, नब्बे प्लस साठ को अगर जोड़ेंगे तो यही तो लिखेंगे। इतना तो दिमाग आप लोग के है ही है, भगवान के दुआ से इतना दिमाग आपको मिला हुआ है भैया। चलो अब हम देखो जानते हैं, क्या जानते हैं कि नब्बे पे मान बदलता है, नब्बे पे बदलेगा, सेक किसमें बदलेगा, सेक बदलता है हमारा कॉसेक में, तो आपका हो जाएगा कॉसेक और ये 60 डिग्री है, तो कॉसेक 60 डिग्री। अब पता लगाओ कौन से चतुर्थांश में है आप, 90 प्लस 60 150 होगा ना। तो 90 में जब कभी भी ऐड होता है तो हम पहुंच जाते हैं दूसरे चतुर्थांश में। देखो 90 का बॉर्डर यहाँ दिख रहा है आपको, बॉर्डर क्रॉस करोगे, 90 में कुछ ऐड करोगे तुरंत बॉर्डर क्रॉस करोगे और हम आ जाएंगे दूसरे चतुर्थांश में, तो सारा रूल दूसरे चतुर्थांश का लगेगा। तो मतलब एक नब्बे प्लस साठ डिग्री किस चतुर्थांश में है हम लोग, दूसरे वाले चतुर्थांश में। तो देखो दूसरे चतुर्थांश में आपको पता लगाना है कि जो ये सेक है ये प्लस का होता है या माइनस का होता है। तो सर दूसरे चतुर्थांश में सेक माइनस होता है, क्यों? क्योंकि साइन और कॉसेक केवल पहले चतुर्थांश में प्लस के होते हैं। तो इसका जो आपका आएगा इसका आंसर सेक का जो रिजल्ट है कॉसेक सिक्सटी डिग्री, ये माइनस लग जाएगा इसके साथ में, ठीक है। तो इस तरीके से कॉसेक सिक्सटी डिग्री वैल्यू आपको क्या पता है? नहीं पता है, कोई बात नहीं। साइन सिक्सटी डिग्री तो पता है कितनी होती है, sine sixty degree under root three upon two होती है, तो उसी को पलट दो, two upon under root three हो जाएगा। माइनस लगा हुआ है तो माइनस लगा दो, यही है आपका cos minus cosec sixty degree का आंसर, माइनस दो बटे अंडर रूट तीन, ठीक है। अब, अब अगर कहा जाए आपसे कि कॉसेक, ये क्वेश्चन नंबर थ्री था, क्वेश्चन नंबर फोर ले लो, कॉसेक 150 डिग्री का मान बताओ। अब क्या होगा? अब कुछ नहीं होगा भैया, वही काम होगा जो अभी हम लोगों ने किया है। 150 को आप क्या लिख सकते हो? 150 को हम वही लिख सकते हैं जो हमने सेक 150 को लिखा है, 90 प्लस 60, 90 डिग्री और प्लस में 60 डिग्री अगर हम लिख देंगे तो 150 होगा, ठीक। 150 को हमने केवल 90 प्लस 60 के रूप में लिख दिया, ठीक है। अब देखो 90 प्लस 60, अब 90 पे त्रिकोणमितीय फलन बदलता है, कॉसेक किस में बदलेगा? सेक में, तो आपका ये हो जाएगा सेक और 60 डिग्री, ठीक। अब आप ये बताइए कि किस चतुर्थांश में है, तो 90 पे कुछ प्लस हो रहा है और जब कभी भी 90 में कुछ प्लस होता है तो हम दूसरे चतुर्थांश में आ जाते हैं। ये बात आप लोग जानते हैं, रट गया होगा, इतनी इतना मैंने चिल्ला दिया है इस एक, एक ही शब्द को। तो हम दूसरे चतुर्थांश में आ गए हैं। अब दूसरे चतुर्थांश में देखो साइन और कॉसेक केवल पॉजिटिव होते हैं, और देखो हमारा ये हमारा क्वेश्चन क्या था, कॉसेक के फॉर्म में था ना, तो ये जो कॉसेक है ये दूसरे चतुर्थांश में होता है पॉजिटिव, तो इसका जो आंसर है वो भी पॉजिटिव होगा, माइनस का कोई खेल नहीं है। तो बस क्या करना है, सेक सिक्सटी डिग्री की वैल्यू पुट कर दो। तो सेक सिक्सटी डिग्री की वैल्यू नहीं याद है सर, हम क्या करें? अरे नहीं याद है तो मोहित सर कब काम आएंगे, कॉस की तो याद है। कॉस सिक्सटी डिग्री की वैल्यू कितनी होती है, वन अपॉन टू, उसी को पलट दो, टू अपॉन वन बोले तो टू, तो इसका आंसर आपका होगा टू, ठीक। कितना आसान था।
चलिए अब इसका आप लोग लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले ले, फिर हम और क्वेश्चन करवा रहे हैं आपको। ले लिया, चलिए चलिए अब आपको निकालना है साइन 210 डिग्री का और टेन 240 डिग्री का मान। तो कैसे निकलेगा, बस ध्यान से देखिए। इस सबको हम दो तरीके से निकाल सकते हैं। फर्स्ट मेथड देखेंगे, फर्स्ट, फर्स्ट मेथड क्या है, देखो पहले तो साइन हम लिखेंगे। अब देखो 210, मैंने जो चार संख्या आपको बताई है 90, 180, 270 और 360, तो जो क्वेश्चन रहेगा देखना आप किसके आसपास हो, तो हमारा 210 है, तो हम लोग किसके किसके आसपास हैं, हम लोग एक तो 180 और 270 इन दोनों के आसपास हम हैं, ठीक है। तो इस दोनों से आप लोग अपना काम बना सकते हैं। पहले क्या करेंगे, पहले हम अगर करें तो 180, 180 में कितना ऐड करें कि 210 हो जाए, तो 180 में अगर हम 20 ऐड करेंगे तो हो जाएगा 200 और 10 210। तो 180 में अगर हम 30 ऐड करेंगे तो 210 बन जाएगा। तो हम लोग बस केवल इतना दिमाग अपना खर्च करेंगे कि 210 को हम लिख क्या सकते हैं। आप इसको केवल 210 को जो भी रहेगा क्वेश्चन उसको आप इन चार संख्याओं में तोड़ने की कोशिश करेंगे, 90, 180, 270 और 360, ठीक है। तो हमने 180 प्लस 30 लिख दिया इसको, ठीक है। मतलब यहाँ जो पहली संख्या है यहाँ पे आप क्या या तो 90 लाने की कोशिश करना, या तो 180, या तो 270, या तो 360, बस ये आपको कोशिश करनी है। तो 210 को हम लिख सकते हैं 180 प्लस 30। अब, अब आप लोग चतुर्थांश से परिचित हैं, बढ़िया से जानते हैं। तो 180 पे मान बदलता नहीं है, मान बदलता कहाँ है, 90 डिग्री पे और 270 पे। किसका मान, ये जो फलन दिया हुआ है ना त्रिकोणमितीय साइन, इसका, तो ये तो साइन ही रहेगा और ये 30 डिग्री इसके साथ में लग जाएगा। अब पता लगाओ कि कौन से चतुर्थांश में हो, तो सर 180 में कुछ ऐड हो रहा है, 180 में 30 ऐड हो रहा है, और जब 180 में कुछ ऐड होता है तो हम पहुंचते हैं तीसरे चतुर्थांश में, क्योंकि दूसरा चतुर्थांश हमारा 90 से 180 तक है, 180 से कम और 90 से अधिक जब रहेंगे तब दूसरे वाले चतुर्थांश में, लेकिन ये 90 में 30 ऐड, सॉरी 180 में 30 ऐड हो रहा है, मतलब 210। 210 कहाँ रहेगा, 180 से अधिक और 270 से कम अगर है तो वो तीसरे चतुर्थांश में रहेगा। तो मतलब ये आप तीसरे चतुर्थांश में हैं तो सारा रूल तीसरे चतुर्थांश का लगेगा। अब तीसरे चतुर्थांश में टेन और कॉट होता है पॉजिटिव, बाकी सब निगेटिव। तो देखो हम क्या ले रखे हैं, हमारा साइन है, तो साइन तीसरे चतुर्थांश में प्लस नहीं होता है, निगेटिव होता है, माइनस का होता है, तो इसलिए इसका जो रिजल्ट है वो भी माइनस का होगा। तो माइनस तीस डिग्री बन गया। अब साइन तीस डिग्री का मान हम लोग जानते हैं होता है एक बटे दो, लेकिन माइनस है तो माइनस एक बटा दो हो जाएगा। अब सर आप लोग, आपने कहा था कि इसको दो तरीके से कर सकते हैं, तो दूसरा तरीका बताइए। तो लीजिए भैया, सेकंड मेथड आपके सामने प्रस्तुत होने जा रहा है। सेकंड मेथड क्या है, आप दो साइन 210 डिग्री है तो साइन, अब 210 को आप और क्या लिख सकते हैं, आप इसको लिख सकते हैं 270 माइनस साठ डिग्री। अब 270 में 60 घटाओगे आप तो दो, 210 बचेगा, ठीक। बस आपका उद्देश्य ये होना चाहिए कि जो पहल ब्रैकेट में पहली संख्या आ रही है ये या तो 90 हो, या तो 180, या तो 270, या तो 360, बस इतना आपको सोच के रखना है। तो यहाँ पे 270 है, 270 में 60 को घटाओगे तो 210 आ जाएगा। तो साइन 210 डिग्री को हम ये भी लिख सकते हैं। अब इसको चतुर्थांश की सहायता से आप लोग सॉल्व कर लीजिए। 270 डिग्री पे त्रिकोणमितीय फलन बदलता है, यहाँ पे साइन है, साइन बदलता है कॉस में, तो ये आपका हो जाएगा कॉस और 60 डिग्री लग जाएगा इसके साथ में। अब पता लगाओ आप किस चतुर्थांश में हो, तो 270 माइनस 60 डिग्री, 270 में कुछ घट रहा है, और जब 270 में कुछ घटता है तो हम तीसरे चतुर्थांश में रहते हैं। मतलब दूसरे चतुर्थांश में क्या है हमारा, 270 में 60 घटेगा कितना बचेगा 210, मतलब क्वेश्चन भी हमारा 210 है। अब देखो 210 किस चतुर्थांश में है, तीसरे वाले में। देखो तीसरे में 270 से अगर मान कम है और 180 से अधिक, ठीक, तो तीसरे में रहा था हम। ये सब बात हम लोग जानित है, तेरा क्वेश्चन कई डायरन है ऐसे हम लोग। तो 210 जौन है वो 180 से तो का है बड़ा, लेकिन 270 से छोट, तो हम तीसरे चतुर्थांश में हन भैया, ठीक। तो जब हम लोग तीसरे चतुर्थांश में हैं तो रूल हमारा तीसरे चतुर्थांश का लगेगा। अब देखेंगे कि जो ये साइन है ये तीसरे चतुर्थांश में प्लस का होता है कि माइनस का, तो सर तीसरे चतुर्थांश में साइन माइनस का होता है, निगेटिव होता है, इसमें केवल टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं, ठीक। तो आपका जो इसका साइन का रिजल्ट आया है माइनस कॉस सिक्सटी डिग्री, ये आप माइनस होगा इसका, ठीक, माइनस के रूप में होगा। तो कॉस सिक्सटी डिग्री की वैल्यू क्या होती है सर, कॉस सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होती है वन अपॉन टू, लेकिन माइनस है तो माइनस वन अपॉन टू, ठीक है। तो ये भी आपका हो गया भैया क्वेश्चन बर्बाद। अब हम बात करते हैं भैया इस वाले क्वेश्चन की, टेन दो सौ चालीस डिग्री। तो देखो टेन। अब 240 को आप क्या लिख सकते हो सर? हम 240 को लिख सकते हैं, हम 240 को एक तो लिख सकते हैं 180, और 180 में अगर हम 20 ऐड करेंगे तो हो जाएगा 200, और 40 20 60, 40 20 60। अगर हम 180 में 60 ऐड करेंगे तो 240 हो जाएगा। तो टेन 240 को हम लोगों ने तोड़ लिया है टेन 180 प्लस 60। हम 240 को क्या लिख सकते हैं? 180 प्लस 60। 180 में जब 60 को जोड़ोगे तो 240 ही तो आएगा भैया। तो बस यही किया है हम लोग ने। तो देखो अब टेन, देखो 180, 180 पे मान नहीं बदलता है, जो है वही रहेगा। तो टेन है टेन ही रहेगा, टेन सिक्सटी डिग्री आ जाएगा इसके साथ। अब आप देखो किस चतुर्थांश में हो, 180 प्लस थीटा, 180 में कुछ ऐड हो रहा है। जब 180 में कुछ ऐड होता है तो हम पहुंच जाते हैं तीसरे चतुर्थांश में, ये बात पता है। और क्वेश्चन देख के भी आप समझ जाओ कि टेन 240 डिग्री है, 240 डिग्री जो है वो 180 और 270 के बीच में आता है। तीसरा चतुर्थांश जो है हमारा वो 180 से 270 तक का होता है। तो अगर मान हमारा 270 से कम रहेगा, 180 से अधिक रहेगा, तो हम तीसरे चतुर्थांश में रहेंगे। तो जो 240 है वो 180 से बड़ा है, लेकिन, लेकिन 270 से छोटा है, तो हम तीसरे चतुर्थांश में हैं। पता लग गया। अब तीसरे चतुर्थांश में देखिए आप कि क्या टेन जो है वो प्लस का होता है कि नहीं। तो सर टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं, तो इसका जो रिजल्ट है वो भी पॉजिटिव ही होगा। ठीक, तो टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू क्या होती है? टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होती है under root three, under root three. तो इस तरीके से आपका ये क्वेश्चन भी हुआ है समाप्त। अब देखो, अब क्वेश्चन नंबर सेवन ले रहे हैं। अगर आपसे कहे टेन तीन सौ दस डिग्री का मान बताओ, टेन तीन सौ दस डिग्री का मान बताओ, या बोल दे कि तीन सौ दस हटा दो आप तीन सौ पंद्रह, तीन सौ पंद्रह डिग्री का मान बताओ। तो 315 डिग्री का मान हम कैसे बता सकते हैं? तो देखो आप किसके आसपास हो, आप 270 और 360 के आसपास हो। तो अगर हम 360 में 360 में 315 को घटाएं तो 10 में 5 5, 5 में 1 4, 45 डिग्री। ठीक है, कितना आया हमारा 45। तो हम इसको लिख सकते हैं टेन तीन सौ साठ माइनस पैंतालीस डिग्री। ठीक है, 315 कब आएगा? अगर हम 360 में 45 को माइनस कर देंगे तो 315 आ जाएगा। ठीक है, तो देखो 315 आ गया, तो टेन 315 डिग्री को हमने लिख लिया टेन 360 माइनस पैंतालीस। क्यों? क्योंकि 360 में जब 45 घटेबो भैया तो 315 आए। ठीक, तो अब देखो, अब चतुर्थांश की सहायता इसको सॉल्व करिए। 360 पे मान नहीं बदलता है तो टेन है तो टेन ही रहेगा, तो टेन और ये 45 डिग्री। अब आप किस चतुर्थांश में हैं? तो हम जानते हैं कि 360 माइनस थीटा, जब 360 में कुछ घटता है तो हम चौथे चतुर्थांश में रहते हैं। चौथे चतुर्थांश में देखो वैल्यू कहाँ से कहाँ तक, 270 से 360 तक, मतलब 360 से छोटी हो और 270 से बड़ी हो, तब हम चौथे चतुर्थांश में रही थे भैया। तो 315 जो है वो 270 से तो बड़ा है लेकिन 360 से छोटा है, तो 270 और 360 डिग्री के बीच में आता है 315, तो इसका मतलब हम चौथे चतुर्थांश में हैं। अब देखिए कि जो टेन है, ये टेन आपका चौथे चतुर्थांश में प्लस होता है या माइनस होता है, तो माइनस होता है। क्यों? क्योंकि चौथे चतुर्थांश में केवल कॉस और सेक होते हैं पॉजिटिव, तो इसका जो रिजल्ट आया है ये भी माइनस होगा। ठीक, अब देखो तो टेन फोर्टी फाइव डिग्री की वैल्यू क्या होती है, 45 डिग्री की वैल्यू 1 होती है, लेकिन माइनस है तो इसलिए माइनस वन हो जाएगा भैया। ठीक, तो अब आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, ले लिया। चलिए तो फ्रेंड्स आज का वीडियो हम लोग अब यहीं पे समाप्त करते हैं। बहुत ही प्यारे प्यारे क्वेश्चन हम लोगों ने किए हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को हम त्रिकोणमिति की जो सर्वसमिका हैं उनके कुछ, सॉरी पहले उनका हम लोग क्या करेंगे, अरे भैया भुलवा गए थे तो यार, उनके पहले हम लोग फार्मूले पढ़ेंगे, फार्मूले के बाद में बढ़िया प्यारे प्यारे क्वेश्चन आप लोग के सामने लाऊंगा और त्रिकोणमिति को हम लोग इस तरीके से पढ़ डालेंगे कि जिंदगी भर भैया बोलेंगे I love you trikonmiti, I love you, I love you. त्रिकोणमिति से तो आपको मोहब्बत हो जाएगी भैया, इतनी मेरी गारंटी है। ठीक, तो चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो साथ बने रहो। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलेंगे हम लोग एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू. हंसते रहो, खेलते रहो, मुस्कुराते रहो।